लखनो विश्विद्याले में इन दिनों हॉस्टल टाइमिंग्स को लेकर मुद्दा गर्माया हुआ है और इस पर हमाई साथ बात करने के लिए चीफ प्रॉक्टर प्रॉफेसर राकेश दिवेदी जी हैं सर टाइमिंग्स को लेकर बात कही जा रही है कहा जा रहा है कि चात्रावास में आट बजे के बाल लड़कियां जो है वो बाहर नहीं निकल पाएंगी फिल लड़कों के लिए दस बजे कर दिया गया है क्या है यह पूरा मामला किस तरीके से इसको देखते सर देखिए विश् प्रवोस्ट होते थी चात्रावास में वपास है इसी करम में हम लोगों ने इसको फिर से सर्कूलेट कर दिया है और अगर किसी चात्रा को लगता है कि मतलब बाहर जाना तो अपने पहले भी सूचना दे करके या इंटिमेट करके आपने जाते हैं जिसे हमारे अकैडमिक का होता रहता है तो प्रयोक्षालायमाले रात में चल नहीं है तो टीचर्स को पता रहता है अगर आप इक्वालिटी की बात करते तो अगर लड़कों का दस बज़े कर दिया गया तो हमारा भी दस बज़े करना चाहिए देखे हमारे लिए इंवरस्टी एक्वल है चीजे हैं और इंवरस्टी में चितना चाहत्षात्रों को एक्वल राइट सबको दिये गए हैं सबके लिए उसी प्रकार से सारी ववस्था हैं कभी-कभी तरीके से प्रकार की गई कि हम लोगों ने इससा कर दिया है और इसमें हम लोगों ने अपने अंत्री ववस्था के तैदी किया इसमें कोई इस पकार का डिस्क्रिमिडेशन का इश्यू ये जेंडर बाइसने से कोई इस विश्यू नहीं है जो कि हमारे आभी दर लाग रहा है परसों से देखिए आपको और दुन दुन पढ़ा हो रहा है रात मे अनुशाशन के लिहाद से क्या करें कितना जरूरी है सर। क्योंकि अच्छे बच्चे लोग आ रहे हैं सबको हम लोग प्रिविलेज्ज दे रहे हैं लाइवरेरी कभी हम लोगों ने टाइमिंग को बढ़ाया हुआ है और पहले हास्टल में छे वजे की बाचीत होती है जब आट वे तक जा रहे हैं तो कोई ऐसा इस्व नहीं है और ब से और टाइमिंग्स कोई नहीं नहीं है पुरानी है हाँ हाला कि समय समय पर इस चीज को सामने लाना और चात्रों के सामने लाना जरूरी रहता है ताकि वो अनुसाशन में रहें विर्जन संवा के साथ है भी शेक पाने डेली इंसाइडर लखनव यूपे और देश दुनि अनुसाइब डेली इंसाइडर